फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसे स्वादिष्ट और पौष्टिक पेड़ों की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे हम बिना घी के बनाने वाले हैं। तो इन पेड़ों को बनाने के लिए ना तो आपको घी की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मावा या चाशनी की। पाँच मिनट में आप इसको बनाकर तैयार कर लोगे। खाने में तो टेस्टी बनते ही हैं, हेल्दी भी हैं। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इन्हें बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कटोरी ले ली है phool makhana. आ, makhana जो सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, इसको जो फॉक्स नट्स और लोटस सीड्स भी बोला जाता है। तो मखाने हैं जो कैल्शियम से भरपूर होते हैं, हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं। जैसे आ, कमर दर्द वगैरह होती है ना, तो उसमें भी खाना इनको अच्छा माना जाता है। तो इन मखानों को हमने जो तीन से चार मिनट के लिए गैस के मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेना। हाँ, तब तक आपने इसको रोस्ट करना है जब तक ये अच्छे क्रिस्पी ना हो जाए। तो मैं अभी आपको बताऊंगी कैसे पता चलेगा कि ये क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अभी ये देखिए, मैंने इसको दो से तीन मिनट के लिए जो रोस्ट कर लिया है। ड्राई रोस्ट हमने करना है। इस रेसिपी में हम कोई घी का यूज़ नहीं करेंगे। और ये देखिए, इस तरह से मखाने को आप तोड़ कर देखिए, बहुत ईजिली टूट रहा है ना, थोड़ा क्रिस्पी सा फील होगा बस। तब तक हमने इसको रोस्ट कर लेना है। तो मखाने अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं। गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और इनको ठंडा होने देते हैं। हाँ, गर्म में आपने इसको नहीं पीसना। तो जैसे ही ये ठंडे हो जाते हैं हम इसको मिक्सर ग्राइंडर में जो पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए, हमने मखानों को पीस लिया और इसको एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया। अब हम इसमें आधी कटोरी डालेंगे नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। आप चाहें तो ये ज़्यादा भी इसमें डाल सकते हैं, इससे इस पेड़ों का जो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और इसी के साथ ये मैंने लिया देसी खांड, आप इसकी जगह पे पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं और धागे वाली जो मिश्री आती है ना उसको भी पीस कर यूज़ कर सकते हैं। तो चार से पाँच चम्मच हमने इसमें देसी खांड डाल दी है। मीठा आप कम या ज़्यादा इसमें कर सकते हैं। दो चुटकी मैं डाल रही हूँ इसमें हरी इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। और ये थोड़े से हमने लिए हैं पिस्ता बादाम और काजू, इनको बारीक कट करिए कर लिए, ये इसमें डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स आपको जो भी पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम इन सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। आप चाहें ना तो ड्राई फ्रूट्स को पीस कर उसका पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये हमने इन सबको अच्छी तरह से मिला दिए। अब हम बाइंडिंग के लिए इसमें डालेंगे ठंडा दूध। उबला हुआ दूध है ये और फ्रिज में हमने इसको रखा हुआ है, तो बिल्कुल ठंडा दूध आपने इसके लिए यूज़ करना और थोड़ा थोड़ा करके दूध इसमें डालना है। जैसे तीन से चार चम्मच दूध पहले डाल दिया, फिर इसको हाथों से ऐसे अच्छी तरह से मसलते हुए मिला देना। एकदम से आपने इसमें दूध ऐड नहीं करना। और आप चाहें ना तो इसको घी से भी बना सकते हैं। तो इस टाइम पे आपने घी गर्म करके वो इसमें डाल लेना है। थोड़ा सा दूध अभी हम इसमें और डालेंगे। मिक्सचर है जो अभी सूखा लग रहा था, तो तीन से चार चम्मच दूध हमने इसमें और डाल दिए। आप फिर इसको हाथों से अच्छी तरह से मिलाएंगे तो ये देखिए बाइंडिंग इसकी आ रही है। अब हम इसमें और दूध नहीं डालेंगे और इसको ना आपने जैसे आटा गूंदते हैं ना, ऐसे इस तरह से अच्छी तरह से मसल लेना है। ये देखिए, जितना आप इसको अच्छी तरह से ऐसे गूंदोगे ना उतना ही इसका टेक्सचर अच्छा आएगा और ये बिल्कुल एक मावा जैसे पेड़े हैं जो बनकर आते हैं। तो अभी हमारा मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके हैं जो पेड़े बना लेते हैं। आप जिस भी शेप में चाहें, जैसे भी चाहें बना सकते हैं। मैं इस तरह से देखिए इसके छोटे छोटे पेड़े बना रही हूँ।
हल्का सा ऊपर से हम इसको दबा देंगे। तो इसी तरह से हम बाकी सारे पेड़े हैं जो वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमने सारे पेड़े हैं जो बना लिए हैं। हाँ, गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगा रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगा सकते हैं, अदरवाइज़ इसको ऐसे भी रख सकते हैं। और ये मैंने थोड़े से इसके ऊपर लगाए हैं बारीक कटे हुए पिस्ता और बादाम। आप चाहें तो जैसे बादाम है ना उसको बीच में से कट करके वो भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो ये हमने गार्निशिंग इनकी कर दी है, तोड़कर टेक्सचर दिखा देती हूँ। बिल्कुल एक मावा के पेड़े ये वाले हैं जो बनकर तैयार होते हैं और इन पेड़ों को आप चार से पाँच दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।